नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel exam store. दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, साइंस एंड टेक क्वेश्चन में हम लोग कर रहे थे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में। इससे पहले मैंने जो है थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट करा दिए थे, थर्टी या फोर्टी वन तक, सॉरी। अब जो है हम लोग फोर्टी टू से स्टार्ट करने वाले हैं। आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। देर नहीं करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग सिर्फ वही ऑप्शन देखते हैं जो सिर्फ इसका राइट आंसर होता है, क्योंकि आपके पास भी समय कम है और मेरे पास भी समय कम है। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्ट इट. पहला क्वेश्चन है, 2022 में संजीवनी लाइफ स्टाइल क्लिनिक का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो ये आपको याद रखना है, न्यू दिल्ली में। कहाँ पे? न्यू दिल्ली में जो है संजीवनी लाइफ स्टाइल क्लिनिक का उद्घाटन किया गया है। और बात किया जाए उद्घाटनकर्ता कौन है, तो अर्चना पांडे, जो कि आर्मी वाइस वेलफेयर एसोसिएशन की अध्यक्ष है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें पूछा जा रहा है 2022 में कितने वर्ष के लिए चीता टास्क फोर्स का गठन किया गया है? तो दो वर्ष के लिए। कितने? दो वर्ष के लिए जो है चीता टास्क फोर्स का गठन किया गया है। अब गठनकर्ता कौन है इसके, ये देख लिए, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा जो है यह गठन किया गया है चीता टास्क फोर्स। और इसकी टोटल अवधि कितनी रहती है? दो साल। कार्य क्या रहेगा इस चीता जो है टास्क फोर्स का? तो कूनो राष्ट्रीय उद्यान जो मध्य प्रदेश और अन्य उपयुक्त निर्दिष्ट क्षेत्रों में चीतों की निगरानी करने के लिए, क्या होता है? चीतों की निगरानी के लिए। और ये एन टी सी ए के बारे में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, ठीक है। 2022 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस संस्थान में सुपर कंप्यूटर सुविधा परम कामरूप और प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है? तो किसका? आईआईटी गुवाहाटी का। किसका गाइस? आईआईटी गुवाहाटी। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे देखिए कि सुपर कंप्यूटर सुविधा परम कामरूप और प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ पे किया है और किसने किया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने। उद्घाटन स्थल कौन सा है? आईआईटी गुवाहाटी, और ये कहाँ पे? असम में। इसको आपको याद रखना है। 2022 में पहले Semicon India future design road show का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो गुजरात के गांधीनगर में। कहाँ पे पहला Semicon India future design road show कहाँ पे किया गया है? तो गुजरात के गांधीनगर में। याद रखिएगा। इसके उद्घाटनकर्ता कौन है? तो राजीव चंद्रशेखर हैं, जो कि केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी एवं कौशल विकास एवं उद्यमिता राज्य मंत्री हैं। ठीक है, इसमें देखिए उद्देश्य क्या है, सेमीकंडक्टर डिजाइन में निवेश प्रेरित करना एवं मजबूत सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम बनाना है। तो ये आपको याद रखना है, पहला Semicon India future design road show कहाँ पे हुआ है? तो गांधीनगर में।
2022 में डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो कहाँ पे किया गया है? ये भी गांधीनगर में, ठीक है। और इसके उद्घाटनकर्ता कौन थे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और इस समय का कौन सा संस्करण था? बारहवां, ग्यारहवां संस्करण कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। तो आपसे ग्यारहवां संस्करण और बारहवां दोनों इंपॉर्टेंट हो जा रहे हैं, ठीक है। वर्तमान में पूछेगा तो गांधीनगर में, और ग्यारहवां पूछ दिया तो अपने लखनऊ में हुआ था, ठीक है। लखनऊ याद रखेंगे आप लोग। थीम इसका क्या था? तो पाथ टू प्राइड। क्या था गाइस? पाथ टू प्राइड जो है इसका थीम था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है 47 में 2022 में स्वदेशी ट्रेनर विमान एच टी टी फोर्टी का अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो कहाँ पे किया गया है? गांधीनगर पे। कहाँ पे? गांधीनगर पे। ये आपको याद रखना है कि स्वदेशी ट्रेनर विमान H T T T forty का जो है कहाँ पे अनावरण किया गया है? तो गांधीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2022 में सी टू नाइन फाइव यानी C two two hundred ninety five परिवहन विमान निर्माण संयंत्र का शिलान्यास कहाँ पर किया गया है? बड़ोदरा में। ये भी कहाँ है? गुजरात के बड़ोदरा में जो है सी टू नाइन फाइव परिवहन विमान निर्माण संयंत्र का शिलान्यास किया गया है। इसका शिलान्यास करता कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। 2022 में स्वदेशी रूप से विकसित कैमरा ड्रोन ड्रोनी किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो महेंद्र सिंह धोनी। अभी आप ही लोगों ने हाल ही में देखा कि आईपीएल में विनर कौन सी टीम रही है, तो बस वही आपको चिपका देना है कि स्वदेशी रूप से विकसित कैमरा ड्रोन, उसी को ड्रोनी, ठीक है, किसने लॉन्च किया है? तो महेंद्र सिंह धोनी। किसने? महेंद्र सिंह धोनी के लिए एक बार जो है लाइक होना चाहिए, ठीक है गाइज। अभी तक मैंने किसी वीडियो में नहीं कहा, महेंद्र सिंह धोनी के लिए एक बार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। लॉन्च स्थल कहाँ पे? चेन्नई में, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं 2022 में किस देश ने उपग्रहों को कक्षाओं के बीच स्थानांतरित करने में सक्षम एक अंतरिक्ष टंग लॉन्च किया है? तो किसने किया है? ईरान, ईरान ने लॉन्च किया है। किसने? ईरान ने। ये आपको याद रखना है। अंतरिक्ष टेस्ट टग जो है किसने लॉन्च किया है? ईरान ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट इसमें आपको बताना है, पूछ रहा है 2022 में मिशन लाइफ का शुभारंभ किया गया है, इसमें कथनों पर विचार करना है। इसका पूर्ण रूप जो है लाइफ फॉर इन्वायरमेंट है। दूसरा दे रहा है इन इसकी अवधारणा नरेंद्र मोदी द्वारा 2021 में ग्लासगो में आयोजित U N F triple C में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 के दौरान रखी गई है, ठीक है।
इस मिशन की योजना प्रो ग्लैनेट पीपल व्यक्तियों व्यक्तियों का एक वैश्विक नेटवर्क बनाने की है। इसमें से कौन सा सही है? तो डी ऑप्शन यानी सेकेंड एंड कौन सा थर्ड जो है सही है। ठीक है, इसकी अवधारणा नरेंद्र मोदी के द्वारा और स्कॉटलैंड के ग्लासगो में रखी गई है, uni U N F triple C और साथ में conference of party twenty six के दौरान। ठीक है, आगे देखते हैं। 2022 में कूड़े से बिजली उत्पादन करने वाले तेखंड वेस्ट टू एनर्जी प्लांट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो नई दिल्ली में। ये आपको याद रखना है कि कूड़े से बिजली उत्पादन करने वाले तेहखंड वेस्ट टू एनर्जी प्लांट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? नई दिल्ली में। उद्घाटनकर्ता कौन है? अमित शाह, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री हैं। ठीक है, 2022 में भारतीय प्रक्षेपण यान L V M three M two द्वारा British startup one web company में कितने उपग्रहों को सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया है? तो कितने? 36। कितने उपग्रहों को? 36, याद रखिएगा। प्रक्षेपणकर्ता कौन है? तो new space India limited N S I L जो है new India new space India limited Bharat के द्वारा जो है ये प्रक्षेपण करता है। और स्थल तो आपको पता ही है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र हरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। प्रक्षेपण यान कौन सा था? एल वी एम थ्री। इसका पूर्व नाम था G S L V mark three, लेकिन अब इसका लेटेस्ट नाम हो गया एल वी एम थ्री। कितने उपग्रह थे? थर्टी सिक्स, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट पूछ रहा है <clears throat> 2022 में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा किन दो भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाणन पत्र जो है प्रदान किया गया है? तो यहाँ देख सकते हैं ठुंडी तट और कदमत तट को। किसको? ठुंडी तट और कदमत तट को जो है ब्लू फ्लैग प्रमाणन पत्र प्रदान किया गया है, ये आपको याद रखना है। 2022 में किस राज्य सरकार द्वारा देश के पहले डुगोंग संरक्षण परियोजना की स्थापना हेतु अधिसूचना जारी की गई है? तो तमिलनाडु में। कहाँ पे? तमिलनाडु में। ये देख सकते हैं राज्य जारी करता राज्य कौन है? तमिलनाडु है। और बात किया जाए यहाँ पे कि डुगोंग के बारे में तो देखिए क्या होता है। ये सिनेरिया गण के चार जीवित प्रजातियों में से एक है। समुद्र में रहने वाली शाकाहारी स्तनपायी जीव है। आपसे पूछा जा सकता है क्या डुगोंग एक जो है मांसाहारी है, तो आपको बताना है शाकाहारी और स्तनपायी जीव है। इसे समुद्री गाय सी काउ भी कहा जाता है। डुगोंग की स्थिति के बारे में भी आप देख लीजिए।
भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची फर्स्ट के अंतर्गत संरक्षित है, ठीक है। बाकी आप लोग देख ही रहे हैं, convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora, इसमें सिटीज़ के परिशिष्ट वन में जो है सूचीबद्ध है। और ये किस श्रेणी में आता है? वनरेबल की श्रेणी में शामिल है आयुष्यन में, ठीक है। लाल सूची में इसको जो है 56 2022 में very short range air defence system missile, ठीक है, विश्वोर्धस का सफल परीक्षण किस स्थापन स्थान से किया गया है? तो ये आपको याद रखना है कि very short range air defence system का सफल परीक्षण जो है कहाँ से किया गया है? तो इसके परीक्षण स्थल जो है चांदीपुर उड़ीसा है। कहाँ है? चांदीपुर उड़ीसा, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। और परीक्षणकर्ता कौन थे? रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन DRDO, defence research development organisation. इसका फुल फॉर्म याद रखिए क्या होता है, तो very short range air defence system, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में किस देश ने दो प्रायोगिक उपग्रह सियान 14 और सियान 15 का प्रक्षेपण किया है? तो कहाँ पे किया है? चीन में। याद रखिएगा कि चीन देश ने दो प्रायोगिक उपकरण सियान 14 और सियान 15 का प्रक्षेपण किया है। किस देश ने grab Gabriel we anti ship missile का सफल परीक्षण किया है? इजराइल में। कहाँ पे किया है? इजराइल में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। गैब्रियल, गैब्रियल इजराइल में किया है। 2022 में किस देश द्वारा लॉन्च वाहनों में इस्तेमाल होने वाले नए प्रणोदन प्रणाली के लिए हाइब्रिड मोटर का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? भारत में। कहाँ पे किया है? भारत में। हाइब्रिड प्रणोदन प्रणाली का परीक्षण भारत में किया है, इसको याद रखना। परीक्षणकर्ता संस्थान कौन है? इसरो है भारत का, ठीक है। परीक्षण स्थल कौन सा है? तो महेंद्रगिरी तमिलनाडु में जो है। 2022 में जारी देश भर में चिड़ियाघरों की रैंकिंग सूची में Padmaja Naidu Himalayan zoological park को सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर घोषित किया गया है। यह चिड़ियाघर किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो कहाँ पे है ये पद्मजा नायडू? तो ये पश्चिम बंगाल में है, यानी वेस्ट बंगाल आपको याद रखना है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पे देख सकते हैं प्रथम स्थान किसको मिला है? Padmaja Naidu Himalayan zoological park Darjeeling, जो कि कहाँ है? पश्चिम बंगाल में, ठीक है। और सेकंड पे आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश का, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं रहा है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। 2022 में पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित मानव रहित हवाई ड्रोन का परीक्षण किया जाने, इसका संबंध किस देश से है? तो याद रखिए इसी को मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मॉर्निंग स्टार, ठीक है।
क्यूमिनिंग गिमिक्सिन फिफ्टीन, ठीक है। यह चीन का पहला पूरी तरह से सौर ऊर्जा संचालित अर्थ उपग्रह मानव रहित ड्रोन है, यूएवी, ठीक है। इसको आपको याद रखना है। तो किसने किया है ये? चीन ने। किस देश से संबंध है? 2022 में मझगांव शिप बिल्डर्स लिमिटेड द्वारा निर्मित किस स्टेल्थ युद्धपोत का जलावतरण किया गया है? तो तारागिरी का। कहाँ? तारागिरी का। अब बात किया जाए जलावतरण स्थल कहाँ है तो महाराष्ट्र मुंबई, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2022 में दोस्तों यहाँ पे हम लोग 63 क्वेश्चन पे आ चुके हैं और इसमें आपसे पूछा जा रहा है 2022 में आयोजित पंद्रहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो तृतीय स्थान प्राप्त किया है। कहाँ पे हो रहा था? तो जॉर्जिया के कुटैसी में जो है ये हो रहा था, ठीक है। प्रथम स्थान पे ईरान था जो कि पाँच स्वर्ण लिया था अंतर्राष्ट्रीय पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में, ठीक है। और इसके विषय क्या थे? अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी। 2022 में खारे पानी से जलने वाली देश की पहली लालटेन का अनावरण जो किया गया, इसका नाम क्या है? तो रोशनी। नाम क्या है इसका गाइस? रोशनी। यानी खारे पानी से जलने वाली देश की पहली लालटेन रोशनी कौन सी है? तो इसको याद रखना है, रोशनी है। देश की पहली लालटेन क्या नाम है? रोशनी लालटेन। आप लोग देखे होंगे लालटेन पहले जो है बहुत जलता था, इसका यूज होता था। 2022 में भारत की पहली स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ कहाँ पे किया गया है? पुणे में। कहाँ पे किया गया है? पुणे में। भारत की पहली स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल बस जो है पुणे में। नेक्स्ट 2022 में किस देश द्वारा अपना पहला चंद्र मिशन लॉन्च किया गया है? तो दक्षिण कोरिया के द्वारा। किसके? दक्षिण कोरिया के द्वारा जो है अपना पहला चंद्र मिशन लॉन्च किया गया है। 2022 में सतह से हवा में मार करने वाली कम दूरी missile V L S R S A M लंबवत प्रक्षेपण का सफलतापूर्वक परीक्षण किसके द्वारा किया गया है? तो डीआरडीओ एवं भारतीय नौसेना के द्वारा। किसके द्वारा? डीआरडीओ एवं भारतीय नौसेना के द्वारा जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। 2022 में चर्चित थ्री प्रिंटेड मानव कॉर्निया के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यह भारत का पहला थ्री प्रिंटेड मानव कॉर्निया है। इसे एक खरगोश की आंख में प्रत्यारोपित किया गया है। सारे विकल्प सही है, याद रखिएगा। फर्स्ट एंड सेकंड दोनों जो है करेक्ट हैं। भारत का पहला थ्री प्रिंटेड मानव कॉर्निया है और इसको किस पे यूज किया गया है? तो एक खरगोश के ऊपर, ठीक है। आगे 2022 में प्रक्षेपित उपग्रह खयाम का संबंध किस देश से है? तो ईरान से। खयाम का संबंध किस देश से? ईरान से, याद रखिएगा। ये जो उपग्रह है वो किसका है? तो याद रखिएगा, ठीक है।
2022 में इसरो के the space tech work park SPARK का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो एस सोमनाथन, जो कि क्या है, इसरो के अध्यक्ष हैं। इसको आपको याद रखना है। इसरो के स्पेस टेक पार्क का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो जो इसरो के अध्यक्ष हैं एस सोमनाथन के द्वारा जो है किया गया है। इसरो ने किस प्रक्षेपण यान द्वारा ई ओ एस टू और आज़ादी सेट नामक दो उपग्रहों का जो है प्रक्षेपित किया है? हालांकि यह मिशन असफल है, तो S S L V, S S L V D one के द्वारा जो है ये प्रक्षेपण किया है, ठीक है, प्रक्षेपित किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसरो का पहला छोटा उपग्रह प्रक्षेपण यान S S L V D one mission विफल रहा है, ठीक है। तो इसका प्रक्षेपणकर्ता कौन था? इसरो ही था। और प्रक्षेपण स्थल सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा, ठीक है। और एस एस एल वी का क्या फुल फॉर्म होता है ये देख लीजिए, small satellite launch vehicle D one, ठीक है, इसी को एस एस एल वी बोला जाता है। 2022 में भारत की 11 आर्द्र भूमियों को रामसर स्थल के रूप में नामांकित किया गया है। परिणाम स्वरूप भारत में रामसर स्थलों की संख्या जो है कितनी हो गई है? तो 75 हो गई हैं। याद रखना है 75 हो गई हैं, ठीक है। हाल ही में 11 नए आर्द्र भूमियाँ रामसर सूची में शामिल की गई हैं। भारत में रामसरों की स्थिति 75 हो गई है। अब 11 कौन कौन से जो है नए रामस्थल हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। उड़ीसा के हुआ है, मध्य प्रदेश का, तमिलनाडु का, महाराष्ट्र का और जम्मू कश्मीर का टोटल। अब यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट क्या है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में 10 और तमिलनाडु में सर्वाधिक 14 रामसर स्थल अवस्थित है। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएगा। वर्तमान की अगर बात किया जाए उत्तर प्रदेश से 10 और वहीं तमिलनाडु से बात किया जाए 14 रामस्थल जो है अवस्थित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के पहले यात्री ड्रोन का अनावरण किया है। इसका क्या नाम रखा गया है? तो वरुण। क्या रखें? वरुण। याद रखिएगा कि नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले यात्री ड्रोन का अनावरण किया है। इसका क्या नाम रखा है? वरुण रखा है। क्या रखा है? वरुण। कहाँ पे अनावरण स्थल हुआ है? नई दिल्ली में। 2022 में अग्निकुल कॉम कॉस्मोस ने भारत के किस शहर में पहले थ्री प्रिंटिंग रॉकेट इंजन के कारखाने का उद्घाटन किया है? तो मद्रास में। कहाँ पे गाइस? मद्रास, आपको याद रखना है। भारत का पहला थ्री प्रिंटिंग रॉकेट इंजन का कारखाना जो है कहाँ पे उद्घाटन किया गया है? तो याद रखिएगा मद्रास। मद्रास कहाँ है? चेन्नई में, ठीक है।
अब जो गाइज़ यहाँ पे है ये हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग आर्थिकी करने वाले हैं, ठीक है। तो इससे पहले मैंने जो है आप लोग को राष्ट्रीय परिदृश्य करा लिया, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य हो गया, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी एवं संस्थाएं हो गई। अब हम लोग आर्थिकी करने वाले हैं, ठीक है गाइज। आर्थिकी करने के बाद से जो है फिर हम लोग उत्तर प्रदेश स्पेशल देखेंगे। अगर आप लोग का मन होगा उत्तर प्रदेश स्पेशल तो उत्तर प्रदेश देख लेंगे। कमेंट में ज़रूर बताइए क्या आपको देखना है, आर्थिकी या उत्तर प्रदेश स्पेशल। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव you all.